हाँ जी, सैमसंग की तरफ से अभी अभी दो नए 5G phone launch हो चुके हैं, Samsung Galaxy M32 5G और दूसरा फ़ोन है Samsung Galaxy A52s 5G, जिसका हम काफ़ी दिनों से इंतज़ार कर रहे थे। तो इस वीडियो में मैं आज इन्हीं दो स्मार्टफोनों की फुल स्पेसिफिकेशन के बारे में आपसे बात करूंगा और अलग-अलग इन दोनों फ़ोनों की डिटेल्स के बारे में बात करके इस वीडियो को लंबा करना मैं नहीं समझता कि ज़रूरी है। तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं इन दोनों फ़ोनों की डिटेल्स एक साथ बिल्कुल शॉर्ट और सिंपल तरीके से आपको प्रोवाइड करवा सकूं। तो फिर जल्दी से शुरुआत करते हैं इन दोनों फोनों की डिस्प्ले से। गैलेक्सी M32 5G में आपको एक 6.5 इंच की HD plus 60 hertz की LCD display मिलती है। वहीं Galaxy A52s 5G में आपको 6.5 इंच की full HD plus 120 hertz AMOLED display मिलती है और साथ ही इसमें मिलती है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन, लेकिन पीछे की साइड में आपको सिर्फ प्लास्टिक फ्रेम ही देखने को मिलेगा और इसकी मैक्सिमम ब्राइटनेस 800 निट्स है। अब बात करते हैं दोनों फोनों में प्रोसेसर की। गैलेक्सी M32 5G में आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 720 का 5G processor दिया गया है और इसके अंदर 5G के 12 बैंड आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही इसके अंदर आपको सैमसंग वन UI की नॉक्स सिक्योरिटी देखने को मिलेगी, जो कि पूरी तरह से बेस है एंड्रॉइड 11 पर। और वहीं दूसरी ओर गैलेक्सी A52s 5G में आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 778 का 5G processor देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपको 5G के 12 बैंड देखने को मिलेंगे। LPDDR4X RAM और UFS 2.1 का स्टोरेज इसके अंदर देखने को मिलता है। साथ ही इसके अंदर आपको कंप्लीट वन UI की नॉक्स सिक्योरिटी इसके अंदर देखने को मिलती है। अगर बात करें इन दोनों फोनों के कैमरा के बारे में, तो इन दोनों फोनों के अंदर आपको क्वाड कैमरा का सेटअप देखने को मिलता है। गैलेक्सी M32 5G के अंदर आपको 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा, 5 मेगापिक्सल का मैक्रो और 2 मेगापिक्सल का एक लाइव फोकस कैमरा देखने को मिलेगा। और अगर मैं बात करूं सेल्फी कैमरा के बारे में, तो इसके अंदर आपको 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा। और वहीं दूसरी ओर गैलेक्सी A52s 5G में आपको 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा और वो भी सोनी के IMX682 sensor के साथ। इसके अलावा 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 5-5 मेगापिक्सल के इसके अंदर आपको मैक्रो और डेप्थ कैमरा देखने को मिल जाएंगे। और सेल्फी कैमरा इसके अंदर आपको 32 मेगापिक्सल का देखने को मिलेगा। गैलेक्सी A52s 5G में आपको प्राइमरी और सेल्फी कैमरा दोनों के अंदर आपको 4K में वीडियो रिकॉर्डिंग करने का ऑप्शन मिल जाता है। गैलेक्सी M32 5G में आपको 5000 mAh की बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी, लेकिन वहीं गैलेक्सी A52s 5G में आपको साढ़े चार हजार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। दोनों फोनों के अंदर आपको बैटरी में थोड़ा सा difference देखने को मिल सकता है, लेकिन 15 वाट का फास्ट चार्जर आपको दोनों ही फोन में दिया गया है, वो भी टाइप सी केबल के साथ में। दोनों फोनों के अंदर आपको 3.5 mm का हेडफोन जैक देखने को मिलता है। और इन सब के अलावा गैलेक्सी A52s 5G में आपको IP67 की वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस की आपको रेटिंग देखने को मिलती है।
साथ ही तीन साल का ओएस अपग्रेड आपको इस फोन के अंदर दिया गया है, जो कि ये दोनों चीजें Galaxy M32 5G के अंदर आपको नहीं दी गई हैं। मनी मनी मनी, अपना सपना मनी मनी मनी, यानी कि प्राइस। इन दोनों फोनों की डिटेल्स के बारे में तो बहुत बात हो ली, अब देखते हैं इन दोनों फोनों की प्राइस क्या है। सबसे पहले बात करते हैं छोटे भैया जी के बारे में, यानी कि Samsung Galaxy M32 5G। इसके दो वेरिएंट लॉन्च हुए हैं, छह जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी जिसकी कीमत है बीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए और आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी जिसकी कीमत है बाईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। साथ ही ये फोन दो कलर में आता है, स्काई ब्लू और स्लेट ब्लैक। अब बारी आती है एक बड़े भैया की प्राइस की, यानी कि Samsung Galaxy A52s 5G। इसके भी दो वेरिएंट लॉन्च हुए हैं, छह जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी जिसकी कीमत है पैंतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए और दूसरा वेरिएंट है आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी जिसकी कीमत है सैंतीस हजार चार सौ निन्यानवे रुपए।
इस फोन के आपको तीन कलर देखने को मिल जाएंगे, ब्लैक, व्हाइट और violet. Actually Galaxy M32 5G की प्राइस से मुझे कोई शिकायत नहीं है, लेकिन Galaxy A52s 5G की प्राइस मैं सोच रहा था लगभग तीस हजार के आसपास निकलेगी, लेकिन ये थोड़ी सी हाई हो चुकी है। कोई बात नहीं, हो गई तो हो गई। और इसी के साथ ये वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। अब मैं आपसे मिलूंगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में, वो भी बहुत ही जल्द। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।